नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel SSC solutions with Anuj. जैसा कि आप सभी जानते हैं, 27 जून को जो cpo का पेपर हुआ था उसकी फर्स्ट शिफ्ट हमने डिस्कस कर ली थी, जो भी क्वेश्चंस थे उनको डिस्कस कर लिया था। अब हम करेंगे सेकंड और थर्ड शिफ्ट का। देखो, एक आर्टिकल्स की बात अगर हम करें तो चार से पाँच क्वेश्चन आपके पॉलिटी से आ रहे हैं। कितने क्वेश्चन आ रहे हैं बच्चे? पॉलिटी से हमारे आ रहे हैं चार से पाँच क्वेश्चन, जिसमें से आर्टिकल्स जो हैं आप ये लगा लीजिए कम से कम तीन क्वेश्चंस जो है आर्टिकल्स के, डायरेक्ट आर्टिकल्स के पूछे जा रहे हैं। और अब की बार cpo ने पता नहीं क्या मौलिक कर्तव्यों का वो देख लिया है, डीपीएसपी से क्वेश्चन पूछा ही पूछा जा रहा है हर शिफ्ट में। हर शिफ्ट में कम से कम दो क्वेश्चन डीपीएसपी के पूछे जा रहे हैं, चाहे वो आपको ऑप्शन वाइज पूछ ले, चाहे वो आपको कैसे भी पूछ ले। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं मौलिक कर्तव्य भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में निर्मित है। अगर हम बात करें डीपीएसपी की, directive principle of state policy की बात करें तो वो हमारा अनुच्छेद 51 के अंतर्गत आता है, आर्टिकल 51 के अंतर्गत आता है। तो एक बार इसके बारे में सारी चीज़ें बता देते हैं। अगर हम बात करें कि ये जो डीपीएसपी है ये कहाँ से लिया गया है बच्चों, तो ये लिया गया है आयरलैंड के संविधान से लिया गया है, आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से इसको लिया गया है। अगर हम बात करें ये किस में आता है, पार्ट किस में आता है, पार्ट फोर ए में आता है आपका, आर्टिकल इक्यावन ए में आता है। अगर हम बात करें डीपीएसपी की तो टोटल हमारे संविधान में कितनी directive principle of state policy है, टोटल हमारे संविधान में ग्यारह है। आपसे क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि दस जो है वो कहाँ ऐड हुए थे और एक जो ग्यारहवां है वो कब ऐड हुआ था। तो बच्चों ध्यान दीजिएगा, जो दस ऐड हुए थे वो जो forty second constitutional amendment act हुआ था, जो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था, कब हुआ था, उन्नीस सौ छिहत्तर में, उसमें आपके दस डीपीएसपी ऐड किए गए थे और जो ग्यारहवां ऐड किया गया था वो किया गया था eighty six constitutional amendment act, जो छियासीवां संविधान संशोधन हुआ था दो हज़ार दो में, उसमें ग्यारहवां ऐड किया गया था। तो ये मेन चीज़ है डीपीएसपी की, ये आपको पता होनी चाहिए सारी की सारी। दूसरी चीज़ जो आपको पता होनी चाहिए वो ग्यारह के ग्यारह आप एक बार पढ़ के जाइएगा। क्यों? क्योंकि कल हमने देखा, जैसे हमने देखा है cpo में ऑप्शन वाइज दे रहा है कि चार ऑप्शन दे दिए और बताओ इसमें से कौन सा आपका डीपीएसपी में नहीं है या कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है, चार ऑप्शन दे के पूछ लेगा कौन सा है। तो जो ग्यारह है वो मैंने पहले वाली उसमें करवा रखे थे, मेरे TELEGRAM CHANNEL पे भी आपको ग्यारह के ग्यारह मिल जाएंगे, आप वहाँ से भी देख सकते हैं, एक बार पढ़ के जाना, ठीक है। कुछ भरोसा नहीं है SSC का, कुछ भी पूछ लेता है। तो दूसरा क्वेश्चन आता है हमारा, संविधान के किस भाग को भारतीय संविधान का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। देखो अब बात आती है Magna Carta of Indian Constitution, तो वो कहा जाता है भाग तीन को, और भाग तीन क्या है हमारा, फंडामेंटल राइट से संबंधित है। भाग तीन क्या है हमारा, फंडामेंटल राइट्स, जो हमारे मौलिक अधिकार हैं उनसे संबंधित है भाग तीन, फंडामेंटल राइट्स। अब बात की गई है बच्चों भाग तीन के बारे में, तो एक तो आपने याद रखना है भाग दो। भाग दो किससे संबंधित है आपका, सिटीजनशिप से संबंधित है। किससे संबंधित है, सिटीजनशिप से संबंधित है।
नागरिकता से संबंधित है। किससे संबंधित है? नागरिकता से, ठीक है। तीसरा क्या है? तीसरा हमारा इससे संबंधित है फंडामेंटल राइट से, जिसको भारतीय संविधान का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। अगर हम बात करें भाग दो की, तो भाग दो में आपके कितने आर्टिकल आते हैं? आर्टिकल पाँच से ग्यारह आते हैं। अगर हम भाग तीन के बात करें तो आपके बारह से पैंतीस आ जाएंगे। भाग चार की बात करें तो फंडामेंटल ड्यूटीज आती हैं भाग चार में, उसमें कितने आ जाएंगे आपके? पैंतीस से इक्यावन आ जाएंगे। अब इस बारह से पैंतीस में आपके सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, खासकर बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। बारह तेरह तो इतना नहीं है, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस आपके इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देख लेते हैं उसके बारे में जो मौलिक अधिकार है, अनुच्छेद बारह से पैंतीस वाले भाग तीन को भारत के मैग्ना कार्टा के रूप में वर्णित किया गया है। मैग्ना कार्टा इंग्लैंड के राजा जॉन द्वारा जारी किए गए अधिकारों का एक चार्टर है। यह नागरिकों के मौलिक अधिकारों पर पहला लिखित दस्तावेज है। भारतीय संविधान का जो भाग तीन है उसमें मौलिक अधिकार हैं आपके, अनुच्छेद बारह से पैंतीस का गठन करता है। और ये आपका कहाँ से लिया गया है? यूएसए से। यूएसए का जो संविधान है उससे लिया गया। देखो याद कैसे रखना है, याद बताता हूँ। देखो फंडामेंटल राइट्स, आर आ गया तो यूएसए, ठीक है। उसके बाद है फंडामेंटल ड्यूटीज, डी आ गया तो रशिया, और उसके बाद है डीपीएसपी, वो आ जाएगा आयरलैंड, ठीक है। डीपीएसपी किससे लिया गया है? आयरलैंड से। ये तीनों चीज़ें आपने याद रखनी है। भारत तीन में उचित मौलिक अधिकारों की लंबी या व्यापक सूची है। यह विश्व में कहीं और तुलना अधिकार, ये आपका ध्यान नहीं है, जितना भी मेन मेन था मैंने आपको बता दिया है। उसके बाद आया था अंबुबाची मेला, तो ये असम का बहुत ही प्रसिद्ध मेला है। अंबुबाची मेला असम राज्य का त्यौहार है। अगर हम बात करें अंबुबाची मेला की, तो यह कामाख्या मंदिर में जून के महीने में मनाया जाता है। पेपर भी जून में हो रहा है तो एक चीज़ और देख लेना, जो भी जून के महीने में जहाँ भी त्यौहार मना है उस त्यौहार को याद करके जाना, पेपर में पूछा जाएगा। यह पूर्वी भारत की सबसे बड़ी धार्मिक सभाओं में से एक है। यह मान्यता है कि कामाख्या मातृपंथ शक्ति का प्रतीक है और अंबुबाची का अर्थ है स्वपन विट वाटर है, ठीक है। असम के जो अन्य मेले हैं वो आप देख लीजिए। एक आपका बिहू फेस्टिवल है, एक मैदम मेफी, उसके बाद है Majuli festival, Dehing Patkai festival, Kaziranga elephant festival और एली आई लिगांग फेस्टिवल। देखो ये मैंने ट्रिक से भी बता रखा है अपनी वीडियो में कि आसाम की अम्बा देई पटक कर भाग गई, उससे आपको ये याद हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद है ओनम। ओनम फेस्टिवल जो है वो भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो ओनम आपका केरल राज्य में मनाया जाता है। यह केरल का एक फसल काटने का उत्सव है। यह राजा महाबली के आगमन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। उसके बाद कुछ त्यौहार देख लेते हैं अपने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। अगर हम कर्नाटका की बात करें तो मकर संक्रांति, हम्पी त्यौहार, होयसेला महोत्सव और करगा। एक कर्नाटका में आता है आपका यक्षगना, ठीक है।
यक्षगाना फेस्टिवल, जो कि आपका बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। अगर हम बात करें दूसरे की, केरल। केरल में क्या आता है आपका? ओनम, त्रिशूरपुरम, अराटू, अरनुमला, उत्पटी। उसके बाद गोवा है, ये देख लीजिएगा। साओजाओ फेस्टिवल आपका इंपॉर्टेंट होता है गोवा का। क्या होता है? साओजाओ फेस्टिवल। ये पिछले साल C H S L, C G L सभी में पूछा गया प्रश्न था कि साओजाओ फेस्टिवल कहाँ का है? गोवा का है। तमिलनाडु की बात करें तो तमिलनाडु में आप याद रख लीजिएगा भारतनाट्यम, इतना ही बहुत है। तमिलनाडु का एक यही पूछा जाएगा, भारतनाट्यम, ठीक है। उसके बाद आता है सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, गीत के लेखक कौन है? मोहम्मद इकबाल। मोहम्मद इकबाल सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा गीत के लेखक। गीत उर्दू भाषा में लिखा गया है, इसे तराना ए हिंद भी कहा जाता है। ये आपका इंपॉर्टेंट हो जाएगा। यह मूल रूप से 16 अगस्त 1904 को साप्ताहिक पत्रिका इत्तेहाद में प्रकाशित हुआ था, ठीक है। 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ था, तो याद रख लीजिएगा एक साल पहले इसने क्या कह दिया था? सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ठीक है। उसके बाद है चार्टर एक्ट 1833 में किसका एकाधिकार समाप्त हो गया था? तो जो चीन है, जो चाइना है, उसका एकाधिकार समाप्त हो गया था। चार्टर अधिनियम 1833 में जितने भी प्रावधान हैं वो देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। सबसे पहला आता है बच्चों, ब्रिटिश क्राउन के नाम पर 20 साल के लिए कंपनी के लिए नवीनीकृत पट्टा। चीन और चाय के साथ ईआईसी का व्यापार एकाग्रित समाप्त हो गया था। यूरोप के अप्रवासियों और भूमि और संपत्ति के अधिग्रहण पर सभी प्रतिबंध हटा दिए गए। बंगाल के गवर्नर जनरल भारत के गवर्नर जनरल के रूप में बना दिए गए। प्रेसिडेंसी की विधायी शक्तियां समाप्त हो गई। गुलामी का उन्मूलन हो गया और भारतीय विधि आयोग की शुरुआत हुई और कानूनों का क्या हुआ, साहंतीकरण शुरू हो चुका था, ठीक है। उसके बाद आता है P M S Y M का फुल फॉर्म क्या है? प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन, ठीक है। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना, ये योजना की फुल फॉर्म पूछी जा रही है। फर्स्ट शिफ्ट में भी पूछी गई थी, फर्स्ट शिफ्ट में आपकी मुद्रा की पूछी गई थी। अगर हम बात करें प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन P M S Y M को फरवरी 2019 में श्रम और रोजगार मंत्रालय के तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लॉन्च किया गया था। गुजरात के वस्त्रालय में लॉन्च किया गया था। मंत्रालय याद रख लीजिएगा, स्वयं एंड श्रम एंड रोजगार मंत्रालय, ये हमने बस इतना ही याद रखना है। उसके बाद है किस भारतीय राज्य में एफ आई एच पुरुष हॉकी, जो फे-, फेडरेशन इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन जो है उसने एफ आई एच जो है पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 की मेजबानी की, तो उड़ीसा राज्य में की थी। उड़ीसा 2023 में 15वें पुरुष हॉकी विश्व कप की मेजबानी करेगा, कर ली। 15वां पुरुष हॉकी विश्व एवं राउरकेला और भुवनेश्वर में होगा। भुवनेश्वर में कलिंग स्टेडियम और राउरकेला में बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम। ये आपने जो चीज़ याद रखनी है वो याद रखनी है, बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम आपका किससे संबंधित है? देखो ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बिरसा मुंडा जो है वो किससे संबंधित है, आपका हॉकी से संबंधित है, ठीक है।
उसके बाद अगला क्वेश्चन था, किस भारतीय राज्य ने एफआईएच पुरुष हम कर चुके हैं। उसके बाद है, कौन सा अनुच्छेद यह निर्धारित करता है कि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा घोषित कानून भारत के सभी पर बाध्यकारी होंगे? तो आर्टिकल 141 के तहत यह करता है। अगर हम बात करें आर्टिकल 141 की, देखो लिख रखा है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 141 में प्रावधान है कि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा घोषित कानून भारत के क्षेत्र के भीतर सभी न्यायालयों पर बाध्यकारी होगा। राज्यपाल वर्ष के पहले सत्र के प्रारंभ में सदन के सदस्यों को एक प्रथागत संबोधन देता है। किस अनुच्छेद के तहत देता है? अनुच्छेद एक सौ छिहत्तर के तहत देता है। अगर हम बात करें अनुच्छेद एक सौ छिहत्तर एक की, तो उसमें कहा गया है कि जो राज्यपाल है, जो गवर्नर है, विधानसभा के प्रत्येक आम चुनाव के बाद प्रत्येक वर्ष के पहले सत्र के शुरू होने के बाद पहले सत्र की शुरुआत में दोनों सदनों को इनके सम्मान सम्मान के कारणों के बारे में संबोधित करेगा। उसके बाद है, निम्नलिखित में से कौन कालका बिंदादीन घराने से संबंधित है? तो कालका बिंदादीन घराने से आपके पंडित बिरजू महाराज संबंधित हैं। उसके बाद अगर हम बात करें पंडित बिरजू महाराज एक भारतीय नर्तक, संगीतकार और गायक थे। वह भारत के कथक नृत्य के लखनऊ कालका बिंदादीन घराने से संबंधित। अब बात की गई है कथक, कथक आपका यूपी का हो जाएगा। उन्हें उन्नीस सौ छियासी में पद्म भूषण पुरस्कार मिला। उसके बाद था उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? तो ये आपके पाए जाते हैं पश्चिमी घाट और भारत, भारत का पूर्वोत्तर में पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन उच्च तापमान और भारी वर्षा वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं। यह पश्चिमी घाट के पश्चिमी ढलानों, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार के द्वीपों, पूर्वोत्तर भारत के तमिलनाडु तट के कुछ हिस्सों में पाए जाते हैं। उसके बाद है थियाम सूर्यमुखी देवी किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? ये आपकी मणिपुरी से संबंधित है। इतना पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस ये याद रख लीजिए जो थियाम सूर्यमुखी देवी हैं वो आपकी मणिपुरी से संबंधित हैं। और आपका एक मणिपुरी में जो चीज़ होती है, एक होता है फाग और एक होता है चोलम, ये दो आप याद रखिएगा, ये आपके इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद जावेरी सिस्टर्स, ये सभी आप याद रखिएगा। उसके बाद आता है 2011 की जनगणना के अनुसार कुल जनसंख्या में महिला श्रमिकों का प्रतिशत कितना है? 25.6। अब देखो इनकी हरकत देखो, अगर बच्चा वो पढ़ लेता है कि सबसे ज़्यादा किस स्टेट में है, सबसे ज़्यादा उसमें कम किस में है, तो ये डिस्ट्रिक्ट पूछने लगे। अब बच्चों ने डिस्ट्रिक्ट पढ़ना शुरू कर दिया तो अब ये उल्ट सुल्ट कुछ भी पूछने लगे। 2011 की जनगणना के अनुसार कुल जनसंख्या में महिला श्रमिकों का प्रतिशत कितना है बताओ? 25.6 है। आप देख लीजिए जनसंख्या उनतालीस पॉइंट सेवेंटी नाइन प्रतिशत थी, कुल श्रमिकों में तिरपन पॉइंट प्रतिशत जो है वो आपके पुरुष श्रमिक थे और पच्चीस पॉइंट इक्यावन आपकी महिला श्रमिक थी। 2011 में सभी भारतीय स्तरों पर कार्यबल भागीदारी दर महिलाओं के लिए पच्चीस पॉइंट इक्यावन और पुरुषों के लिए तिरपन पॉइंट छब्बीस है, ये आप देख लीजिएगा।
उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक भारतीय उपन्यास जो खुशवंत सिंह है उनकी आत्मकथा है? तो truth love and little malice, ठीक है, little malice, truth love and little malice भारतीय उपन्यासकार खुशवंत सिंह की आत्मकथा है। भारतीय लेखक, वकील, राजनयिक, पत्रकार और राजनीतिक, उनको उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के विभाजन का अनुभव किया, जिन्हें, जिसने उन्हें 1956 में ट्रेन टू पाकिस्तान उनका सबसे प्रसिद्ध उपन्यास लिखने के लिए प्रेरित किया। तो यह याद रखना, ट्रेन टू पाकिस्तान अगली बार पूछी जा सकती है। उन्नीस सौ चौहत्तर में उन्हें भारत के राष्ट्रपति द्वारा पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। कब किया गया था? उन्नीस सौ चौहत्तर में, ठीक है। उसके बाद आता है भजन सोपुरी, एक प्रसिद्ध संगीतकार हैं। किस संगीत वाद्य यंत्र से जुड़े हैं? संतूर से जुड़े हैं पंडित सॉरी भजन सोपुरी। भजन सोपुरी एक भारतीय वादक थे, संतूर वादक थे। दो जून 2022 को उनका निधन हो गया, इससे इसलिए हमसे ये क्वेश्चन पूछ लिया गया। हाल फिलहाल में इनकी डेथ हुई है तो ये पूछ लिया गया हमसे, ठीक है। उसके बाद है अगर हम और देखें तो संतूर वादक के हो जाएंगे पंडित शिव कुमार शर्मा, राहुल शर्मा, तरुण भट्टाचार्य, अभय सोपुरी कुछ प्रसिद्ध संतूर वादक हैं। निम्नलिखित में से किसने अदालत में सिजदा और पैबोस की प्रथा शुरू की थी? तो गयासुद्दीन बलबन ने यह प्रथा शुरू की थी। उसके बाद आता है, देखो गयासुद्दीन बलबन के बारे में बता देते हैं। वह सिजदा की प्रथा का परिचय देने वाले दिल्ली के पहले सुल्तान थे। इन्होंने राजा को प्रणाम के सामान्य रूप में सिजदा और पाइबोस शुरू किया। सिजदा में लोगों को घुटने टेकने पड़ते थे और सुल्तान का अभिवादन करने के लिए अपने सिर को जमीन से छूना पड़ता था। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत कौन से भाग में है? देखो दोबारा आया है, इसी शिफ्ट में रिपीट हो रहा है ये। पहले पूछा गया था आर्टिकल, अब पूछा गया है भाग। मैं कह रहा हूँ बिल्कुल रट के जाओ डीपीएसपी को, क्योंकि डीपीएसपी से दो क्वेश्चन हर शिफ्ट में देखने को मिल रहे हैं, फर्स्ट में भी थे और इसमें भी हैं। तो भारत के संविधान के भाग अनुच्छेद चार, खाली चार नहीं आएगा, चार ये आना चाहिए था ना। अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन, ये तो चलो वो है डीपीएसपी है, ठीक है, directive principle of state policies, वो आ जाएंगे आपकी। राज्य के नीति निर्देश ये तो हो ही गया हमारा। मौलिक अधिकार कहाँ से लिया गया है ये मैं आपको शुरू में ही बता चुका हूँ, यूएसए से लिया गया है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 12 से 35 तक आपके मौलिक अधिकारों से संबंधित हैं। इसमें आपने याद रखना है 14, 15, 16, 17, 18। ये होता है राइट टू प्रॉपर्टी। ये होता है कि भाई साहब कोई अनटचेबिलिटी, वो सॉरी, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। सोलह कहता है हमें एम्प्लॉयमेंट चाहिए, रोजगार चाहिए। सत्रह कहता है अनटचेबिलिटी, अठारह कहता है टाइटल्स, ठीक है। अब इसके बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले आता है आपका स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस से बाईस, शोषण के विरुद्ध अधिकार तेईस चौबीस, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार पच्चीस से अट्ठाईस, सांस्कृतिक एवं शैक्षिक अधिकार वो आ जाएगा उनतीस तीस, और संवैधानिक उपचार का अधिकार अनुच्छेद बत्तीस। अनुच्छेद बत्तीस में क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट रिट जारी करता है। ये मैं हर वीडियो में बताता हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जाएगा।
आप देख लेना, किसी न किसी शिफ्ट में पक्का आएगा। हाई कोर्ट में होती है 226 के तहत रिट जारी करता है। ये हाई कोर्ट वाला जीडी में भी दो तीन बार पूछा गया था, तो ये याद रखिएगा। उसके बाद आता है टेस्ट मैच में एक ओवर में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन है। देखो ये क्वेश्चन मिनिमम ये लगा लो मैक्सिमम बच्चों का गलत होगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज पूछे हैं और आंसर है भाई साहब इसका बॉलर है जसप्रीत बुमराह, वो सिर्फ एक बॉलर है, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन क्या पूछा गया है, क्वेश्चन पूछा गया टेस्ट मैच में एक ओवर में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन है, तो कोई बच्चा ये नहीं होगा जो इसको आंसर लगा के आया होगा। जसप्रीत बुमराह ने 2022 में इंग्लैंड के खिलाफ एक ओवर में 35 रन बटोरे थे। ब्रायन लारा ने 2003-2004 में साउथ अफ्रीका के खिलाफ एक ओवर में 28 रन बनाए थे। तो जसप्रीत बुमराह देख लो अब, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है टेस्ट मैच में, ये हमने देख ही लिया। उसके बाद है लॉर्ड डलहौजी ने अवध का विलंब कब किया था, तो 18 से अवध जो थी उसका अठारह सौ छप्पन में किया था। अगर हम बात करें सतारा की, तो पांच इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। सतारा का 1848 में, संबलपुर अठारह सौ उनचास, जैतपुर उनचास, भगत पचास और उदयपुर अठारह सौ बावन। और क्वेश्चन जो पूछा गया था अवध का अठारह सौ छप्पन में किया गया था। उसके बाद है विजय कुमार किचलू किस घराने से संबंधित है, तो आगरा घराने से संबंधित है विजय कुमार किचलू। पंडित विजय कुमार किचलू का जन्म 1930 में हुआ था। किचलू को 2018 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। 18 फरवरी 2023 को कुमार किचलू को तिरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया था। एक चीज़ नोटिस करिएगा, जितने भी ये पूछे जाते हैं, जैसे ये किचलू पिचलू है, मतलब जितने भी आपके डांसर्स के बारे में पूछा जाता है, जो इंस्ट्रूमेंट्स वाले हैं उनके बारे में पूछा जाता है, किसी ने मतलब सभी को, किसी को पद्म भूषण मिला होता है, किसी को पद्म विभूषण मिला होता है, किसी को भारत रत्न मिला होता है, किसी की हाल फिलहाल में डेथ हो गई होती है। तो मोस्टली वो चीज़ें करके जाइए जो हाल फिलहाल में करंट में या तो किसी को डेथ हुई है या किसी को पहले कोई अवार्ड मिला है, उसको अच्छे से पढ़ के जाइएगा। उसके बाद है my life किसकी आत्मकथा है, बिल क्लिंटन की आत्मकथा है। 22 जून 2004 को बिल क्लिंटन की आत्मकथा इनकी जारी हुई थी। पुस्तक my life में 1008 पेज हैं, ये आपने याद नहीं रखना है, ठीक है। उसके बाद है किस जनजाति की महिलाएं जो है चक्री नामक पारंपरिक लोक नृत्य करती हैं, तो कंजर जाति की महिलाएं आपका चक्री नामक पारंपरिक लोक नृत्य करती हैं। कंजर जनजाति चक्री नृत्य करती हैं, जो सबसे प्रसिद्ध लोक नृत्यों में से एक है। हिंदी में चक्री शब्द का अर्थ है चक्कर होता है, ठीक है, जिसका अर्थ है वृत्ताकार घुमाव, चक्कर ऐसे गोल गोल घूमते हैं ना, तो वो कंजर जनजाति राजस्थान के कोटा और बारह क्षेत्रों में रहती हैं। रण उत्सव पूछा गया था आपका गुजरात से संबंधित है, तो रण उत्सव आपका गुजरात से संबंधित है। यह गुजरात पर्यटन की एक पहल है। क्षेत्र रण के किनारे आयोजित तीन महीने का लंबा जश्न कच्छ के रण उत्सव को कच्छ महोत्सव या सिर्फ रण उत्सव भी कहा जाता है।
ठीक है, उसके बाद आता है निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य के लोकरंग उत्सव मनाया जाता है? तो मध्य प्रदेश में मनाया जाता है। मध्य प्रदेश में आपका सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट एरिया भी है, तो मध्य प्रदेश में लोकरंग उत्सव मनाया गया। लोकरंग उत्सव हर साल 26 जनवरी को मनाया जाता है। यह पाँच दिनों तक मनाया जाता है, ठीक है, और भोपाल शहर में आयोजित किया जाता है। उसके बाद क्वेश्चन पूछा गया, दसवीं पंचवर्षीय योजना में शामिल नहीं था। क्या शामिल नहीं था? समानता को बढ़ावा देना शामिल नहीं था। निम्नलिखित में से कौन सा जड़त्व का नियम नहीं है? तो अचानक ब्रेक लगाना आपका जड़त्व का नियम नहीं है। स्वयं सहायता समूह कब शुरू किया गया? उन्नीस सौ बावन से उन, सॉरी, उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ तिरानवे में शुरू किया गया। द गाइड पुस्तक के लेखक कौन है? आर के नारायण। दिवाली किस हिंदू मास में मनाई जाती है? तो कार्तिक मास के अमावस तिथि को मनाई जाती है। कथा सरित सागर पुस्तक किस भाषा में लिखी गई थी? तो आपकी संस्कृत भाषा में लिखी गई थी। उसके बाद आता है कथकली में कितना मेकअप होता है। बिल्कुल ही हद कर दिया। बेचारे बच्चे कथकली पहले आठ क्लासिकल डांस थे, उनको याद करने लगे तो उनके डांसर्स पूछने लगे। अब बेचारे बच्चे डांसर्स याद करके जाते हैं तो उनका मेकअप पूछ लेते हैं। तो देख लो भाई कथकली में कितने मेकअप होते हैं, तो सात में मेकअप होते हैं। अब देख लो, पच्चा, हरा, पुछुपू, पक्का हुआ, काठी, कारी, ठाडी, मिन्नुकू, टेम्पू, लाल, ये <laughs> सात होते हैं, ठीक है। गुगा नवमी का उत्सव पूरा हरियाणा में डैश में मनाया जाता है, तो भाद्र के जो चंद्रमास में मनाया जाता है। अगर हम बात करें गुगा नवमी उत्सव की, तो पूरे हरियाणा के भादों के चंद्रमास में मनाया जाता है। यह नाग पूजा से जुड़ा है और अगस्त सितंबर में मनाया जाता है। यह गुगा पीर के सम्मान में मनाया जाने वाला उत्सव है जो भादों में भी पड़ता है, ठीक है। उसके बाद है किस वर्ष मूल सूची में चार नए निर्देशक सिद्धांत जोड़े गए थे? ये तीसरी शिफ्ट है, तीसरी शिफ्ट में भी यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया, उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़े गए थे। वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ। इसमें नए निर्देशों को जोड़कर संविधान के भाग चार में कुछ बदलाव किए गए, जैसे आपका उनतालीस ए, गरीबी को, गरीबों को निःशुल्क जो कानूनी सहायता प्रदान करना। तिरतालीस ए, उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की भागीदारी के लिए। अड़तालीस ए, पर्यावरण की रक्षा और सुधार के प्रयास। वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर में जो चवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था, इसने अनुच्छेद अड़तीस में धारा दो को सम्मिलित किया गया, जो यह घोषणा करता है कि राज्य विशेष रूप से आय के आर्थिक असमानताओं को कम करने का प्रयास करेगा और व्यक्तियों के बीच नहीं बल्कि समूहों के बीच भी स्थिति, सुविधाओं और अवसरों से असमानताओं को समाप्त करेगा। उसके बाद मैं बार बार बता रहा था कि वर्ष 2002 में जो छियासीवां संविधान संशोधन हुआ, इसमें अनुच्छेद 45 की विषय वस्तु को बदला दिया और प्राथमिक शिक्षा को अनुच्छेद 21 के तहत एक मौलिक अधिकार बना दिया गया, ठीक है।
उसके बाद है पंडित रविशंकर कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? तो वो सितार बजाते हैं पंडित रविशंकर। पंडित रविशंकर एक भारतीय सितार वादक और संगीतकार थे। वह बीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में उत्तर भारतीय शास्त्रीय संगीत के सबसे प्रसिद्ध प्रतिपादक बन गए। शंकर को, पंडित रविशंकर को 1999 में जो भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है भारत रत्न से सम्मानित किया गया। आज की पहली शिफ्ट में क्वेश्चन था 2019 में भारत रत्न किसको मिला? भूपेन हजारिका जी को मिला। ठीक है, और कैसे मिला? हजारिका मरणोपरांत मिला। क्या बोलते हैं इसको? मरणोपरांत। ठीक है, भूपेन हजारिका मरणोपरांत मतलब पोस्टुमसली, मतलब कहने का मतलब है आफ्टर डेथ मिला। ठीक है, मरणोपरांत, ठीक है भाई, आफ्टर डेथ। ठीक है, उसके बाद है शंकर को उन्नीस सौ निन्यानवे, ये हमने देख लिया। उसके बाद है पी एम एम शिशु। देखो पी एम एम वाई पूछा गया था, इसमें तीन होते हैं आपका, शिशु लोन, किशोर लोन और तरुण लोन। अगर मैं बात करूँ शिशु लोन की तो पचास हज़ार रुपये तक का लोन देते हैं। ठीक है, पचास हज़ार से पाँच लाख तक का आपका किशोर हो जाएगा और पाँच लाख से दस लाख आपका तरुण हो जाएगा। ठीक है, पहले बच्चा शिशु था, फिर किशोर हुआ, फिर तरुण हुआ, तो ऐसे ये बढ़ता चला गया। भाई साहब फिर क्वेश्चन है, राज्य के नीति निदेशक तत्वों का विचार कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड से लिया गया है। खुद देख सकते हैं डीपीएसपी। हर शिफ्ट दो क्वेश्चन, आज तीन शिफ्ट हुई, छह क्वेश्चन पूछे गए हैं। कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं? छह क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं। ठीक है, देख लेते हैं। वैसे तो वीडियो शुरू होते ही मैंने अच्छे से बता दिया था, दोबारा देख लो। संवैधानिक प्रावधान, भारत के संविधान के भाग चार अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन में राज्य के नीति निर्देशक तत्व डीपीएसपी शामिल हैं। वे आयरलैंड के संविधान से उधार लिए गए हैं, जिसने इसे स्पेन के संविधान से लिया है। हमने आयरलैंड से लिए हैं भाई साहब, और आयरलैंड ने किससे लिया है? स्पेन से लिया है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद सैंतीस निर्देशक सिद्धांतों के अनुप्रयोग को बताता है। इस सिद्धांत का उद्देश्य लोगों को सामाजिक आर्थिक न्याय सुनिश्चित करना और भारत को एक कल्याणकारी राज्य के रूप में स्थापित करना है, जबकि मौलिक अधिकार राजनीतिक न्याय सुनिश्चित करते हैं। 2026 में शीतकालीन ओलंपिक की मेजबानी कौन करेगा? वो करेगा आपका इटली। उत्तरी इटली दो को 2026 शीतकालीन ओलंपिक की साइट्स के रूप में चुना गया है, जो इसकी मेजबानी मिलान और इसमें करेगा। कौन सा अनुच्छेद उपाधि, उपाधि मतलब टाइटल्स, उपाधि मतलब होता है बच्चों टाइटल्स, टाइटल्स आर्टिकल 18, और अनटचेबिलिटी पूछा जाए तो अनटचेबिलिटी में हो जाएगा आर्टिकल 17। दोनों इंपॉर्टेंट है इसलिए बार बार बता रहा हूँ। अनुच्छेद 18, अब इसका भी वर्गीकरण देख लो, वैसे तो ज़रूरत नहीं है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 18 में उपाधियों का अंत सुनिश्चित किया गया। अठारह एक, अठारह दो, अठारह तीन, अठारह चार, ये जरूरी नहीं है, कभी भाई नहीं पूछे, आज तक तो पूछे ही नहीं है, बाकी भाई तुम्हारी किस्मत खराब होगी तो पूछ लेगा।
उसके बाद है दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? 1911 में बनी। भारत की राजधानी नई दिल्ली की नींव तत्कालीन सम्राट जॉर्ज पंचम ने रखी थी, इंपॉर्टेंट है। 12 दिसंबर 1911 को दिल्ली दरबार के दौरान भारत की राजधानी को कोलकाता से दिल्ली स्थानांतरित करने की घोषणा की गई थी। और 1911 13 फरवरी 1931 को भारत के वॉइसरॉय जो लॉर्ड इरविन ने हैं, उन्होंने देश की नई राजधानी के रूप में दिल्ली का गठन किया 1911, याद रखना 1911। उसके बाद है ग्लोबल हंगर इंडेक्स। उसके बाद क्या है? ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में बांग्लादेश का रैंक कितना? इक्यासी। आज तक इंडिया का पूछते थे, या जिसने टॉप किया उसका पूछते थे, या बेचारा जो सबसे लिस्ट है सबसे लास्ट रहा उसका पूछते थे। अब ये नेबरिंग कंट्रीज का भी पूछने लगे, वो भी 2022 का। ठीक है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 की लिस्ट में दुनिया भर के 125 देशों में भारत को 111वां स्थान मिला। जारी की गई रिपोर्ट में भारत के पड़ोसी देश की जो पड़ोसी देश है उसकी स्थिति बेहतर रही। हंगर इंडेक्स की लिस्ट में पाकिस्तान की रैंकिंग 102, बंगाल की इक्यासी, नेपाल की 69 और श्रीलंका की 60। भाई साहब मेरी मानो तो ये सारी याद कर ले जाना, कुछ नहीं पता किसी की भी पूछ सकता है, ठीक है। उसके बाद अगला आता है राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? तो ex officio chairman of Rajya Sabha वो होते हैं आपके वाइस प्रेसिडेंट, उपराष्ट्रपति होते हैं। उपराष्ट्रपति का आर्टिकल होता है आर्टिकल तिरसठ। उपराष्ट्रपति भारतीय संविधान के अनुच्छेद तिरसठ में कहा गया है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। राष्ट्रपति की मृत्यु, त्यागपत्र, महाभियोग या अन्य परिस्थितियों के कारण अनुपस्थिति में उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है। भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। ये मिलजुल कर रहते हैं, मतलब अगर प्रेसिडेंट को अपना त्यागपत्र देना है वो वाइस प्रेसिडेंट को देगा, वाइस प्रेसिडेंट को अपना त्यागपत्र मतलब रेजिग्नेशन देना है तो वो प्रेसिडेंट को देगा। उसके बाद है नलिनी और कमलिनी अस्थाना की पद्मश्री 2022 पुरस्कार विजेता जोड़ी कथक नृत्य के किस घराने से संबंधित हैं? तो ये आपके बनारस घराने से संबंधित हैं। कमलिनी अस्थाना और नलिनी अस्थाना उत्तर प्रदेश के आगरा की एक बहनों की जोड़ी है। तो यही ना कहते दो बहनें हैं जो कथक और बनारस घराना शैली में अपने शानदार प्रदर्शन के लिए जानी जाती हैं। उन्हें भारत और विदेशों में कथक की बनारस घराना शैली को लोकप्रिय बनाने के लिए योगदान के लिए भी जाना जाता है। सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस् ज्ञानपीठ पुरस्कार 2022 के प्राप्त करता है दामोदर मोजो। कौन है दामोदर मोजो? इनको कौन सा मिला है? फिफ्टी सेवन्थ मिला है और उनकी उपन्यास है कार्मेलिन, जो कि एक सौ उन्नीस सौ तिरासी में साहित्य अकेडमी पुरस्कार जीता था।
उन्होंने वर्ष 2011 में अपने उपन्यास सुनामी साइमन के लिए विमला वी पाई विश्व कोंकणी साहित्य पुरस्कार प्राप्त किया। वह गोला कला और साहित्य महोत्सव के सह संस्थापक थे, ये नहीं याद रखें भाई। उसके बाद है विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप प्रतियोगिता 2026 में आयोजन किसके द्वारा किया जाएगा? भारत के द्वारा किया जाएगा। ये क्वेश्चन आपका सीजीएल में 100% पूछा जाएगा। जो अब सीजीएल होगा उसमें 100% पूछा जाएगा, चाहे वो आपका chsl हो 100%, क्योंकि पहली चीज़ एक तो भारत में की जाएगी और कब की जाएगी? 2026 में की जाएगी, मतलब आने वाला स्पोर्ट्स इवेंट है। 2026 विश्व चैंपियनशिप प्रतिवर्ष आयोजित होने वाला बीडब्ल्यूएफ के प्रतिष्ठित बैडमिंटन टूर्नामेंट का 30वां संस्करण होगा। 2026 में भारत में एडिशन होगा 30वां, ठीक है, ये अपने अच्छे से देख लेना। यह भारत में 2026 में आयोजित किया जाएगा। इनमें से कौन सा पशु कोशिका का हिस्सा नहीं है? तो प्लास्टिड आपका पशु कोशिका का हिस्सा नहीं है। जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति और क्लोस्टर मौजूद होता है, क्लोरोप्लास्ट। किस मुगल शासक के अधीन साम्राज्य ने अपनी अधिकतम क्षेत्रीय सीमा हासिल की? तो औरंगजेब के अधिक। मुगल साम्राज्य औरंगजेब के शासन में अपनी सबसे बड़ी क्षेत्रीय सीमा तक पहुंच गया था। निजाम उल मुल्क आसफ जहाँ डैश के संस्थापक थे, तो हैदराबाद के संस्थापक थे। निजाम उल मुल्क आसफ जहाँ हैदराबाद राज्य के संस्थापक थे। हैदराबाद की स्थापना 1724 ईस्वी में हुई थी। उसके बाद है प्रत्येक वर्ष में किस राज्य में मानसून सबसे पहले दस्तक देता है? तो आपका केरला में देता है। प्रत्येक वर्ष में भारत के किस राज्य में मानसून? केरला। कोशिका विभाजन प्रक्रिया का अंतिम क्या कहलाता है? तो कोशिका विभाजन प्रक्रिया का जो अंतिम चरण है उसको क्या कहते हैं? साइटोकाइनेसिस कहते हैं। कोशिका विभाजन प्रक्रिया का अंतिम चरण साइटोकाइनेसिस है। उसके बाद आता है 2023 पुरुष H I H F I H hockey विश्व कप विजेता कौन है? तो जर्मनी है। उप विजेता है बेल्जियम। एडिशन था 15वां, आयोजन उड़ीसा, भारत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आज यूथ का पूछा गया था। 2022 में इंटरनेशनल एयरपोर्ट भारत में कितने हैं? तो 34 हैं। भारत में 34 अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे कार्यरत हैं। इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट हवाई अड्डा, ये कोचीन एयरपोर्ट हवाई अड्डा, केरल में कालीकट अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जुहू हवाई अड्डा। नाम याद नहीं रखने, ये तो वैसे ही पूछ लिया, कोई क्वेश्चन नहीं बनता, बस यही पूछ सकता है कितने हैं या कौन सा कहाँ पे है। इनमें से ऑर्गेनिक कंपाउंड कौन सा है? तो ऑर्गेनिक कंपाउंड है बेंजोइक एसिड, ठीक है। रासायनिक सूत्र देख लीजिएगा।
उसके बाद है गुड फ्राइडे कौन से धर्म से संबंधित है? तो गुड फ्राइडे आपका ईसाई धर्म से संबंधित है। उसके बाद देख लीजिए पंचवर्षीय योजना पूछी गई थी, दसवीं पंचवर्षीय योजना, इसकी अवधि 2002 से 2007 तक अटल बिहारी वाजपेयी और मनमोहन सिंह के नेतृत्व में थी। इस योजना का उद्देश्य अगले 10 वर्षों में भारत की प्रति व्यक्ति आय को दोगुना करना था। इसका लक्ष्य 2012 तक गरीबी अनुपात को 15% तक कम करना भी था। इसका विकास लक्ष्य 8.0 था, लेकिन यह केवल 7.6 ही हासिल कर सका। उसके बाद है ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना, बारहवीं में वो आ गया था नीति आयोग, तो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना, इसकी अवधि मनमोहन सिंह के नेतृत्व में 2007 से 2012 तक थी। इसे सी रंगराजन द्वारा तैयार किया गया था। इसका मुख्य विषय था तेज और अधिक समावेशी विकास। इसमें 9% वृद्धि के लक्ष्य के मुकाबले 8% वृद्धि दर हासिल की थी। उसके बाद है मौलिक कर्तव्य, भाई साहब दोबारा आ गया, ये तो शायद रिपीट ही हो गया, बाकी ठीक है। ऐसे क्वेश्चन पूछे गए थे। देखो ये जो टॉपिक्स हैं, पाँच छः टॉपिक्स हैं जो बार बार रिपीट हो रहे हैं। सबसे पहला है हमारा सेंसस 2011, ठीक है, इससे बार बार क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। तो जिस भी बच्चे का पेपर है cpo का है, भले ही cpo का दे चुका, chsl का भी पेपर आएगा, chsl के बाद cgl का भी आएगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं जिनमें से क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। सेंसस 2011 हो गया बच्चों, एक हमारे डांसेज हो गए, ठीक है, एक हमारे डांसेज हो गए, एक हमारा फेस्टिवल्स हो गए, कौन से हो गए, फेस्टिवल्स हो गए, एक हमारे इंस्ट्रूमेंट्स हो गए कि कौन क्या बजाता है, ठीक है, इंस्ट्रूमेंट हो गया, एक हमारा क्या हो गया, इंस्ट्रूमेंट हो गया, एक आर्टिकल्स हो गए, आर्टिकल्स से भी हमारे सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं, आर्टिकल्स, ठीक है। ये पाँच छः टॉपिक ऐसे हैं जिनमें से बार बार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो अपने इनको अच्छे से करके जाइए, चाहे हमारा cpo का पेपर है, chsl का पेपर है। अगर इन टॉपिक्स की किसी को पीडीएफ चाहिए तो वो हमारे TELEGRAM CHANNEL पर मिल जाएगी, SSC SOLUTIONS WITH ANUJ, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, ठीक है। आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।